औध्योगीत नगरी पिधंपूर के सागोर इस्तिशाष के स्कूल के समीब बनने वाली सड़क का निर्मान कार्य अभी भी अधूर है वहीं बारिश का मौसम सुरू हो चुका है जिसके चलते सड़क पर काफी किचड हो गया है यहां से अवागमन करने वाले रहगीरों को समस्याओं का सामना तो करना पड़ता ही है लेकिन वहीं सड़क के पास इस्तिशाष के करन्या विध्याले की चात्राओं को भी विध्याले आने जाने में काफी कठनाईयों को सामना करके विध्याले तक पहुचना पड़ता है इस शात्राओं और रहगीरों के लिए किसी प्रकार के अर इस्थाई रास्ते की विवस्था भी अब तक नहीं की गई है कक्षाथ छटी में पढ़ने वाली प्रियंका कुश्वा ने बताई कि बारिश के बाद घर से इसकुल आने में बहुत परिशानी आ रही है रास्ते में किचड हो रहा है जिससे ड्रेस के साहत बेग वा पाउँ किचड में हो रहे हैं इसकुल में पानी की विवस्थान होने के कारण दीन भर गंदे कपड़े वा किचड में सने पाउँ से ही पढ़ा ही करनी पड़ती है पिधंपूर से संजे संगरा की रिपोर्ट जी बताएं जो रोड का काम चल रहा है काफी किचड और गाय रोड पर क्या परिशानी आती है आपको इसकूल आने में किचड में परिशानी होती है और ब्रेश गंदी हो जाती है और छोटे-छोटे बच्चे गीर जाते हैं किचड में गाडियों भी नी चलती है और इसकूल आने में परिशानी होती है उसके लगव आपके स्कूल में क्या समस्या है और यह पेर डूप जाते पूरे पानी भर जाता इसकूल में और बच्चे को निकलने में परिशानी होती है आपका नाम मेरा नाम क्रिप्तिका शर्म प्रोट पानी बर जाता है बच्चे छोटे चोटे गिर जाते है और पीने का पानी वो त्क गाड़ी है इसकोल में पीने का पानी आपका नाम आपका नम प्रेंका कुछ्वा है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें